मैथ्स एक दिन में तीन पेपर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, आज का दिन है, पहला दिन पता चल जाएगा आज से। तो REASONING का पहला स्टार्ट करते हैं। REASONING वही ऐसे ऐसे पूछ रहा है, सेम पेपर आ रहा है REASONING का, ऐसा कुछ नहीं है। तो पहला जो मेरे पास क्वेश्चन आया है, चार्जिंग हो रही है ना, ठीक है। तो ये 10 OCTOBER का थर्ड शिफ्ट का पेपर है। टोटल 24 शिफ्टें हुई हैं, 23 की वीडियो बन के तैयार पड़ी हुई है। लास्ट टाइम वाला पेपर स्टार्ट करते हैं। तो बहुत आसान चीज़ है भैया, देखिए 2 और ये 25 और ये 4 और ये 3, ये 4 और ये 23 और ये 6 और ये 1। मुकुल कंफर्टेबल नहीं है तो आगे आ जा। 11 और ये कितना हो गया, 22 हो गया। एफ आया 6 पर, ये 21 पर, ये 8 पर और ये 25 पर। तो अगर मैं ध्यान से देखना स्टार्ट करूँगा ना यहाँ से, तो मुझे पता चला देखो इसका सम कितना आया, 27 आया, इसका सम कितना आया, 27, इसका सम भी 27, इसका सम भी 27 आया। तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अच्छा, अगर मैं अब यहाँ से देखना चालू करता हूँ तो क्या हो सकता है, देखो अगर मैं यहाँ से देखूँ तो कितने पीछे जा रहा हूँ मैं, कुछ फ़र्क पड़ता है?
और चार में दो गया
हाँ, 2 और 4 के अंदर मेरे पास कितना गैप आया, 2 का। 4 और 6 में कितना गैप आया, 2 का। 8 और 11 में कितना गैप आया, 3 का। ठीक है, गुड इवनिंग अरविंद जी। लेकिन यहाँ पर कितना गैप था, मुझे 2 का गैप चाहिए था, तो ये वाला आंसर हो गया इसका। ठीक है, क्वेश्चन खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम है क्या, सेम हो गया। चलो ये वाला होगा सेकंड क्वेश्चन। चलिए देखते हैं, इसमें हमें अलग बताना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए ये फिगर तो यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है, और यही फिगर को मुझे यहाँ बनाना है इसकी मिरर इमेज बनाकर। तो इसकी मिरर इमेज बनेगी तो ये ऑप्शन बन सकता है, ठीक है, ये वाला ऑप्शन भी बन सकता है, लेकिन ये वाला ऑप्शन नहीं बनेगा। सबसे पहले ये वाला ऑप्शन नहीं बनेगा और एक ये वाला ऑप्शन भी नहीं बन सकता। मेरे पास कितने ऑप्शन बनेंगे, या तो एक ये वाला या एक ये वाला। और जब इसकी इमेज ऊपर की तरफ बनेगी ना तो वो क्या बनता है, वाटर इमेज। तो ऊपर वाला बनेगा, ये वाला ये नहीं बनेगा। अब आप समझ गए, ऐसे था ये पहले, सॉरी सॉरी, हाँ हाँ मैंने गलत निशान लगा दिया, ये वाला बनेगा, ये वाला। देखिए पहले ऐसे होता है तो ये इस तरीके से खुलेगा, तो ये तुम्हारे हाथ की मिरर इमेज है। और जब ये ऊपर से ऐसे करके खुलेगा तो इसकी क्या होती है, ये वाटर इमेज होती है। ठीक है, गुड इवनिंग मानवी। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए ये कौन सा क्वेश्चन आ गया, मिरर इमेज का क्वेश्चन आ गया। तो हम काटना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पर ना आपको बी देखो, बी देखो, बी को देखो, तो बी तो यहाँ पर सेम बन रहा है, तो ये तो गलत हो गया है ना। अच्छा ये भी गलत हो गया बी में तो, और बी में ये भी गलत हो गया। आंसर क्या हो गया, पहला खत्म। आपको इतनी मदद मिल जाएगी तो आंसर खत्म हो जाएगा। पेपर सेम आ रहा है आज के टाइम पे, चाहे आप कोई सा पेपर ले लीजिए। देखिए ये क्या बन रहा है, मॉस्को। क्या बनेगा ये, मॉस्को, मॉस्को, मॉस्को और मॉस्को। तो मैं इसको नहीं करवा रहा हूँ। मॉस्को किसकी कैपिटल है?
रशिया की। अच्छा, रशिया के अंदर जगह पड़ती है कैमरिलिन, सुना कभी? कैमरिलिन, कैमरिलिन सुना है? वहाँ पे उनका पूरा का पूरा डिफेंस बैठता है। जैसे पेंटागन सुना है? पेंटागन, पेंटागन अमेरिका का सारा का सारा वहीं पे है, उनकी रक्षा पूरी दुनिया के अंदर जो भी वो करते हैं वो पेंटागन से ही करते हैं, और कैमरिलिन से करता है रशिया। इंडिया कहाँ से करता है? नॉर्थ ब्लॉक से। इंडिया में है ना नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, राष्ट्रपति भवन के पास नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, तो वहाँ से चलती है पूरी इंडिया की डिफेंस। ठीक है जी, तो ये एरिया होते हैं पेंटागन। ठीक है, जैसे पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद है ना, तो इस्लामाबाद में ही उनके सारे के सारे एरिया पहुँच गए हैं। ठीक है जी, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। हैं, चाइना का ऐसा नहीं, चाइना का बीजिंग में ही है सब कुछ। चलिए अब ये आ गया हमारे पास क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए भैया, सबसे पहले B B B B R R R R R मैंने काट दिए, और यहाँ से ओ ओ ओ भी काट दिए। ठीक है, अब यहाँ पर के कितने पर आता है? ग्यारह पर। सी कितने पर आता है? तीन पर। डब्ल्यू कितने पर आता है? तेईस पर। टी आता है ट्वेंटी पर। ओ आता है पंद्रह पर। अब आदित्य देख, जो कॉमन होता है मैंने सबको पहले काट दिया। ठीक है, B R O B R O B R O मैंने काट दिया। अब मैंने लिख लिया ग्यारह तीन तेईस बीस पंद्रह। तो सबसे पहले मेरे पास क्या आएगा? तो सबसे पहले मेरे पास आएगा तीन, तो नंबर दो पहले आएगा। फिर उसके बाद तीन के बाद क्या आता है? तीन के बाद आता है ग्यारह, ग्यारह,
सर इससे पहले इससे पहले वाला
हाँ तीन के बाद क्या आएगा? अब जैसे यहाँ पे तीन लिखा हुआ है ना, तो तीन के बाद गिनती में क्या आता है? ग्यारह आएगा सबसे पहले यहाँ पे, तो, तो ग्यारह में हमने एक लिख दिया। अब ग्यारह के बाद क्या आएगा? पंद्रह, तो मैंने कितना लिख दिया यहाँ पर? पाँच लिख दिया। अब उसके बाद बीस लिख दिया, चार, और फिर आखिरी में कितना हो गया? तीन। तो पेपर में ना इतना टाइम नहीं होता, जैसे कल भी पेपर में सवाल आया था तो इतना टाइम नहीं होता। हम देखते हैं फटाफट से एलिमिनेट करते हैं ऑप्शंस को। जैसे दो और एक में पहले कौन सा आएगा, तो पहले दो आएगा, यहाँ से एक वाला ऑप्शन कट गया, और आखिरी में क्या आएगा? तीन, तो ये वाला ऑप्शन भी कट गया। अब मेरे पास दो ऑप्शन रह गए। ठीक है जी, अब इसमें से देखेंगे चार और पाँच को बस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये वाला देखो क्वेश्चन, सबसे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, तेईस तीस thirty nine dash dash seventy eight ninety five, gap check करिए। सात का गैप आया, नौ का गैप आया, फिर ग्यारह का गैप आना चाहिए और फिर तेरह का गैप आना चाहिए। पहले कितने गैप आया? सात का, फिर नौ का, फिर ग्यारह का, फिर तेरह का। तो उन उनतीस में जोड़ोगे कितने? ग्यारह, तो कितना आ जाएगा? फिफ्टी, और फिफ्टी में तेरह जोड़ोगे तो सिक्सटी थ्री। इतना ही लेवल आता है किसी भी पेपर का, चाहे आप जोन सा मर्जी पेपर ले लो, इससे ऊपर का लेवल ही नहीं आता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब सबसे पहले मैं क्या चेक करूँगा यहाँ पर? डिवाइड को चेक करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर डिवाइड लगाता हूँ तो पाँच तो इकतीस को डिवाइड नहीं कर पाएगा ना, इस ऑप्शन को काटो, इसको भी काटो, इसको भी काटो, इसको वाले को पकड़ लो, क्योंकि चौवन तो तीन को डिवाइड कर सकता है, तो चौवन डिवाइड में तीन प्लस में पैंसठ माइनस के अंदर, सॉरी मैं कुछ गलत कर गया ना, कुछ मल्टीप्लाई में पाँच माइनस के अंदर thirty one is equals to में तीन सौ बारह। मैंने कोशिश करी थोड़ी सी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ये तीन सौ, बताओ कितना हो जाएगा? तीन सौ पच्चीस माइनस में इकतीस, और ये कितने का हो गया? अठारह पे। ठीक है, अठारह ही होगा, प्लस का अठारह। अब अठारह में से इकतीस के कितने बचेंगे?
इकतीस में से अठारह के कितने बचेंगे?
ते, तेरह।
माइनस का तेरह, तो आंसर क्या आ गया? अब आप समझ रहे हो कि कैसे करना होता है एग्जाम में क्वेश्चन, कैसे एक ही ऑप्शन सेट करते हैं और वो आंसर निकल कर आ जाता है। मैंने सिर्फ क्या फॉलो कर लिया, डिवाइड वाला रूल, कि डिवाइड किसको क्या कर रहा है। गॉट इट, समझ में आ गया सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन है। देखिए पहले ये ऊपर की साइड में था, पहले ऊपर की तरफ था, फिर ये फिगर नीचे की तरफ आई, ये फिगर ऊपर की तरफ गई। अब ये ऊपर की तरफ आएगा राइट हैंड साइड पे, ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता। आंसर क्या हो गया? थर्ड वन। ठीक है, अब तक एक सवाल छोड़ा और उसको छोड़ के ही आना था पेपर में भी, करोगे तो वो नेगेटिव नंबर दे जाएगा, नेगेटिव किसी हालत में करनी नहीं है। अच्छा, दिल्ली पुलिस के अंदर ये टफ आए हैं क्वेश्चन, ये वाले एसएससी में बहुत आसान आए हैं, जो कल वाला पेपर था, प्लस करो डिवाइड बाय टू, ऐसे वाले सवाल आए वैसे कल तो पेपर में
आठ आठ चौ
बहुत आसान क्वेश्चन। आपका शाम का पेपर था क्या?
वो का हुआ था।
बड़ा आसान क्वेश्चन था वाला। आठ
बारह में से दो माइनस करके आठ आया।
आठ आठ एक सौ अट्ठाईस। नहीं नहीं आठ आठ एक सौ अट्ठाईस था।
आठ आठ एक सौ अट्ठाईस है ना? हाँ सही कह रहा है, नहीं नहीं आठ आठ एक सौ अट्ठाईस ही था।
तो एक था सात ग्यारह।
आठ आठ है सोलह सोलह सोलह, अरे यार रुक तो जा चाचा, सोलह आया ये, सोलह को किससे मल्टीप्लाई करूँगी एक सौ अट्ठाईस आ जाए।
नहीं नहीं सात ग्यारह। हाँ।
अगला नंबर क्या था?
सात ग्यारह।
ऐसा कुछ था, बीच वाले नंबर से दोबारा मल्टीप्लाई करना था, आंसर आ गया था। मैं करके आऊँ नहीं हो रहा था, पेपर कराऊँगा नहीं क्या मैं? हैं? मैं कराऊँगा नहीं पेपर क्या?
अरे बहुत सारे आया था।
फिर मैं पेपर छुड़वाता हूँ कोई क्या? जो सा मर्जी पेपर लिया, अबे मैं करके आऊँ पेपर में कल, अब मुझे बता रहा है।
आसान आ गया
आ जाओ भाई देखो भाई, मैं सारे पेपर, मेरे को तो बहुत जल्दी होती है पेपर करवाने की, इससे अपने अपने पता चलता है कि मेरे में क्या काबिलियत है। दो सौ तेरह और ये कितना आया? छः सौ चौबीस आया। चलो अब देखो भाई डिफरेंस चेक करें, क्या चेक करें?
फर्स्ट और लास्ट का।
फर्स्ट और लास्ट का डिफरेंस, बीच वाला नंबर है, फर्स्ट और लास्ट का डिफरेंस,
तो वही ऐड करके आ गया लास्ट
ठीक है जी। तो आंसर बताइए। देखो इसको ऐड करोगे तो तीन आएगा, आखिरी में ऑप्शन नहीं है। ये करो तो नौ आया, इसको करोगे तो दस आएगा, ये भी नहीं होगा, हो जाएगा, ये हो जाएगा। दो सौ बयासी एक सौ सत्ताईस, चार सौ नौ, सवाल खत्म। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आसान पेपर है। अब देखो भाई यहाँ पर भी डिवाइड चेक करेंगे रवींद्र जी मानवी, देखिए अब देखो ये वाले ऑप्शन नहीं जा सकता, क्यों? क्योंकि बत्तीस पाँच को डिवाइड नहीं कर पाएगा, इसको छोड़ दो फिलहाल के लिए। अच्छा अब यहाँ पर देखो चौबीस छः को डिवाइड करता है, बिल्कुल करता है, चौबीस छः को डिवाइड करता है, बिल्कुल करता है, चौबीस छः को डिवाइड करता है, बिल्कुल करता है। लेकिन अगर मैं पंद्रह को बत्तीस से मल्टीप्लाई करूँगा ना तो मेरा नंबर शायद थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तो मैं इसको थोड़ा सा लीव कर देता हूँ, अभी फिलहाल के लिए लीव कर देता हूँ। मैं क्या करता हूँ, इसको नंबर को ले लूँ, इसको लेके चलूँ, चलो इसको ले लेते हैं। अगर हम इसको लेते हैं ना तो ये कितना आया पंद्रह, पंद्रह में से गए बत्तीस, बत्तीस को मल्टीप्लाई करना है पाँच के साथ, प्लस करने हैं चौबीस, डिवाइड करना है छः के साथ, बराबर आना चाहिए एक सौ इकहत्तर। बोर्ड मास के नियम में पहले डिवाइड करते हैं फिर मल्टीप्लाई करते हैं, तो उसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा एक सौ साठ हो जाएगा, और प्लस का कितना कर दिया चार, तो एक सौ साठ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, टेंशन मत लो। ये कितना हो गया, अगर मैं यहाँ पर प्लस और यहाँ माइनस कर दूँ मेरा आंसर आ जाएगा, है ना, बस आंसर चेंज कर दो, यहाँ पर प्लस और यहाँ पर क्या करना है माइनस। कौन सा ऑप्शन है, ये रहा ऑप्शन, खत्म क्वेश्चन। समझ गए? जब आपने इतना कर दिया आपको पता चल रहा है पंद्रह आ रहा है या एक सौ साठ आ रहा है और यहाँ चार आ रहा है, आंसर एक सौ इकहत्तर लाना है, तो ये प्लस का होगा, पंद्रह में से चार माइनस होंगे ग्यारह आएगा, तो एक सौ साठ और ग्यारह एक सौ इकहत्तर होते हैं। कौन सा ऑप्शन था, सेकंड वाला, सवाल खत्म। ओके, कैसे करना है सवाल को? नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा आसान क्वेश्चन है। तेरह के बाद आया सत्रह पे, सत्रह में चार जोड़ो तो इक्कीस आएगा, ई के बाद चार जोड़ो फिर चार जोड़ो एल आएगा, सॉरी तीन जोड़ने हैं, तीन जोड़ने हैं, क्या आएगा के आएगा, एक ही ऑप्शन है। वैसे नहीं भी देखते तब भी आंसर आया था। चलो देखो भाई, दो पाँच सात दस सत्रह बीस और सैंतीस, देखो इन दोनों को ऐड करो सात आया, इन दोनों को ऐड करो सैंतीस, इन दोनों को ऐड करो सत्रह, ठीक है जी, समझ पा रहे हो क्या कर रहा हूं मैं? अच्छा अच्छा, और चलो दो, हम्म, into two into two into two, ये भी बिल्कुल ठीक है। लॉजिक कोई भी समय लग जाए ठीक होना चाहिए बस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, सर्जन इस्तेमाल करता है स्केप्टिकल का, तो मूर्तिकार क्या इस्तेमाल करेगा? तो मूर्तिकार इस्तेमाल करता है छैनी का, ठीक है जी, छैनी का। अब देखो जिस पेपर ने पेपर करा हुआ उसने सारे क्वेश्चन इंग्लिश में करे हैं, ये वाला हिंदी में करा, इसे समझदारी कहते हैं, ठीक है जी। मतलब लड़का पढ़ के गया हुआ, तो उसको पता था क्या हिंदी में करना है और क्या इंग्लिश में करना है। चलिए, गुड इवनिंग ममता। हाँ कल पेपर सारा ऐसे था बहन। Good evening. Some daisies are lilies, some lilies are daisies, कहीं पे ऑप्शन है? नहीं है। सम रोजेस आर डेजीज, कहीं ऑप्शन में है? नहीं है। सम सनफ्लावर्स आर रोजेस, कहीं पे है? नहीं पे। इन दोनों में कॉमन क्या है? रोजेस और रोजेस, और लिखा हुआ है काटो। सम सनफ्लावर्स आर डेजीज, बन गया ऑप्शन, बन गया ऑप्शन। अच्छा, और कुछ बन रहा ऑप्शन में? नहीं। आंसर क्या हो गया? Only second conclusion follow, sorry यार, ओनली फर्स्ट फॉलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भैया, अब मेरे पास लिखा हुआ है फाइट, पहले मैं सीधे से ऐड करता हूँ, छः नौ सात आठ और बीस। अब कल पेपर में क्या आया, एक क्वेश्चन आया, उसको पीछे से ऐड करना था, बस इतना सिंपल सवाल था, पीछे से ऐड करना था, खत्म, आंसर आ गया। इसमें सीधे से ऐड करके देख लो पहले, तो छः और नौ पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, बाईस और आठ तीस, तीस और बीस पचास में से दस माइनस कर दिए।
पेपर में कराऊंगा बाय।
एक बार एक बार एक बार बस।
उन्नीस, ये आठ, ये पंद्रह, ये अठारह और ये टी कितने पे है?
जो तीन वाले वो लिखे थे।
ट्वेंटी पे। कितना है टोटल करके? छत्तीस। मैं सत्तर वाला कर रहा हूँ पहले। उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस और पंद्रह और अठारह और प्लस का बीस, कितना हो गया ये? अस्सी। अस्सी में से दस माइनस कर दिए। अब क्रैक को करोगे, क्रैक कितना आ रहा है टोटल करके? छत्तीस। तो छत्तीस में से दस गए, छब्बीस। सवाल खत्म। आपने ऐड करना है and you will get the answer. Minus ten करने हैं। अब ये वाला क्वेश्चन फिर बता रहा हूँ, ये एसएससी का फेवरेट सवाल होगा आने वाले टाइम में। ये वाला क्वेश्चन फेवरेट सवाल है उनका। सीजीएल के पेपर में धड़ल्ले से सवाल आएंगे ये वाले, और फिर लिख के देता हूँ पैटर्न भी यही पूछेगा वो, बस सीजीएल तक और जीडी तक, उसके बाद पैटर्न दोबारा चेंज। ठीक है, अब इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे देखो, इनका कोई काम नहीं है, कोई काम नहीं है इनका। सबसे पहले लाइन पढ़ो जो लिखी हुई है, F sits at one of the corner of the table. F को किसी भी टेबल कॉर्नर में बिठा दो, तो एफ को मैं अपनी मर्जी से यहाँ बिठा देता हूँ, मैं आगे पढ़ ही नहीं रहा हूँ तो मैं सिखा रहा हूँ मैं कैसे पढ़ता हूँ। मैंने एफ यहाँ लिख दिया, किसी को दिक्कत। आगे वो ये कहता है ई जो है ना, अच्छा जो ई है वो third to the right of F है। अब एफ यहाँ बैठा ना, इसका राइट इस तरफ होगा, तो इसके थर्ड राइट पे कौन बैठा हुआ है? ई। तो एक दो और तीन, ई आ गया। अब बस याद रखना, ई को अगर तुम देखोगे ना तो तुम्हारा लेफ्ट राइट होगा और तुम्हारा राइट लेफ्ट होगा। जो ऊपर तीन बैठे हैं वो उल्टे बैठे होते हैं। अच्छा, only three people sit between E and A. E और ए के बीच में तीन बंदे बैठेंगे, तो आप जैसे मर्जी देख लो ए यहीं बैठेगा। यहाँ भी तीन का गैप है, यहाँ भी तीन का गैप है, किसी को दिक्कत यहाँ तक? D sit second to the right of A, D second right है ए का। अब ए यहाँ देख रहे हैं ना, इसका राइट इस तरफ होगा, तो उसके सेकंड राइट पे कौन बैठा हुआ है? डी बैठा हुआ है। D is second to the right of A, B sits third to the right of G. B जो है ना वो थर्ड राइट है किसका? सी का। अगर मैं सॉरी क्या बोल रहा है, B is third to the right of G. अगर मैं जी को यहां बैठा दूं तो मेरा राइट कहां पर होगा? इधर ही होगा, तो सी यहां आके बैठेगा। अब सी जो है वो सेकंड लेफ्ट है किसका? एच का। अब यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत हो गई है, अब मुझे चेंज करना पड़ेगा। मैं किसको चेंज कर रहा हूँ? क्या बी है ये? अच्छा, तो बी यहाँ आके बैठ गया। अब वो क्या कह रहे हैं, सी जो है वो एच का सेकंड राइट है। एच कहां पर हो गया? यहां पर, और तुम्हारा राइट इसका लेफ्ट, आंसर आ गया। अब वो कह रहे हैं who is sit exactly between B and A. B और ए के बीच में कौन बैठा हुआ है? सी। सवाल खत्म, पहली बार में आंसर आएगा। ठीक है, ये पेपर लास्ट चल रहा है बहन, ये दिल्ली पुलिस का लास्ट REASONING का पेपर है बहन आज, फिर मैथ्स करेंगे आज से। How many graduates workers are there from town A. तुम्हें ग्रेजुएट देखने हैं और ए वाले देखने हैं। ये सारे के सारे टाउन ए वाले हैं और ये ग्रेजुएट वर्कर हैं। ये रहे 500। क्वेश्चन खत्म, इसके अलावा कुछ नहीं आता पेपर में भाई। चलो एक और क्वेश्चन, और ये फ्री के नंबर है पेपर में, कभी सोचो। के के नीचे उसने क्या बोला हुआ आपसे?
ठीक है, टी आ गया इधर। जे जो है वो सेकंड राइट है एम का, तो एम को यहाँ बैठा दीजिए। हो गया क्वेश्चन, देखो जरा। अब देखो एक बार बन गया सवाल। पी तो, तो था ही नहीं यार, पी ये रहना, मेरा भी जे ही आ रहा है। ये बन रहा है सवाल, टफ सवाल था, लीव it. उल्टे से कर लिया था ना सवाल को। अच्छा, एक सवाल कल भी पेपर में हुआ था, A hash B, A hash B, A is the husband of B, A जो है वो पति है किसका, बी का, तो बी इसकी बीवी हो गई। अब बी एंड सी में क्या रिश्ता है, बी मदर है किसकी, सी की, यानी कि ए और बी मम्मी पापा हो गए सी के। सी एट डी, सी जो है वो बीवी है किसकी, डी की, और डी परसेंटेज ई, डी पिताजी हैं किसके, वाई के, ई के। अब देखो क्या हुआ, ए और बी आपस में क्या थे, मियाँ बीवी थे, उनकी एक बेटी हुई सी, सी का पति है ना डी, सी का पति डी है और इनका आगे कुछ औलाद हुई इसका नाम ई है। अच्छा, डी का रिश्ता ए के साथ क्या है, सन इन लॉ, सवाल खत्म, है ना, दामाद जी लगे ना, सवाल खत्म। अगली चीज देखिए अब। अच्छा, ये जो ट्रायंगल है ये ऊपर की तरफ बनेगा, ये ऑप्शन पहले कट गया, ठीक है, ये ऑप्शन भी कट गया, फोर्थ आंसर हो गया, फोर्थ हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, डब्ल्यू आता है तेईस के ऊपर, एल आता है बारह पर, एक्स आता है चौबीस पर, आर आता है अठारह पर, जी आता है सात पर, एस आता है उन्नीस पर, ठीक है जी। अच्छा, क्या कर रहे हैं, प्लस का पाँच की माइनस का पाँच, माइनस का पाँच, माइनस का पाँच, माइनस का पाँच। कल पेपर में जो सवाल आया था उसका आंसर था माइनस तीन, माइनस तीन, माइनस तीन, माइनस तीन। जो कोडिंग रिकॉर्डिंग का सवाल आया था उसमें माइनस तीन, माइनस तीन, माइनस तीन आया था। अठारह कितने करे तूने लक्ष्य, अठारह, दस और दो, कितने कम बने थे, पाँच, तेरह, तेरह वाला एक ही ऑप्शन है, सवाल खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भैया, तेईस का ही स्क्वायर करो और ग्यारह का स्क्वायर करो तो सत्तर आता है, नहीं तो बहुत ठीक है। तेईस में से माइनस करने हैं छः, आंसर आएगा सत्रह। सत्रह को इससे मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन से तो टू थर्टी एट आया। उसी तरीके से हमने क्या करा है, ग्यारह में से छः माइनस करे हैं पाँच, और पाँच को चौदह से मल्टीप्लाई करते हैं तो सत्तर। अब यहाँ से कौन सा ऑप्शन लूँ, पच्चीस वाला लेता हूँ तो पच्चीस में से छः जाएंगे तो उन्नीस, उन्नीस को चौदह से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा, आखिर में तो छः ही आएगा। एक सौ नब्बे एक दो सौ छियासठ, ये ऑप्शन नहीं है। चौबीस इंटू चौदह करो, आ गया ये वाला आंसर है। लॉजिक क्या था इसका? नंबर माइनस करना है छः। अच्छा कल एक पेपर में सवाल आया था शाम वाली शिफ्ट के अंदर, उसमें क्या था, ऐसे लिखा हुआ था मैट एम ई टी करके कुछ था कुछ, और इसको लिखा हुआ था छः, है ना। और ये इतना आसान सवाल है ना कि मैं आपको क्या बताऊं, नहीं इतना आसान। पता क्या करना था, पता क्या करना था, एक साथ था और आंसर उसका छः था। पता क्या करना था, इन सबको ऐड करना था, ठीक है। आखिरी में नंबर आया मान ले चौबीस, तो दो और चार कितने होते हैं, छः, बस ये करना था,
आज आएगा।
ऐसे करना था। अगर किसी का पेपर में कल सवाल था तो उस सवाल को ऐसे करना था, ठीक है। मैंने कई बार तुम्हें बताया, जब तुम पेपर देने जाते हो तो तुम बड़े बड़े न्यूक्लियर साइंस वाले जो मेथड लगाते हो मत लगाया करो, बिल्कुल बच्चों के तरीके से दिया करो कि भाई वो टेंथ का पेपर है, वो टेंथ के बच्चे से वो क्या पूछ लेगा टफ, कुछ नहीं पूछेगा टफ। तुम, तुम्हारा ध्यान ही अच्छा स्क्वायर करके क्यूब माइनस पाँच छः कर दें तो ये क्या खुल सकता है? ऐसे नहीं बनता पेपर, वो पेपर बनाता है हर के लिए। आ जाओ, M is the father of O, M जो है ना वो पिताजी हैं किसके, ओ के। अच्छा एक क्वेश्चन तो एक्टिव पैसिव के चार क्वेश्चन तो वही से हु टीचेस यू इंग्लिश वाला क्वेश्चन आया हुआ था। बताओ, M is the father of O, R is the sister of O, R क्या है, ओ की बहन है। N is the mother of R, N mummy है इसकी, तो इन दोनों ने आपस में शादी भी करी होगी। If P is the husband of R, P पति है आर का, तो how P related to N, दामाद जी, आज तो बहुत सारे दामाद जी आ गए, ठीक है। तो ये पच्चीस सवाल भी खत्म। एक बार मानवी अरवीन और अपना ममता बहन एक बार यस लिख दीजिएगा। अब मैं मैथ स्टार्ट कर रहा हूँ इसकी।